यह लाँ सकते हैं ताकि यह इस pawn पे हम अटैक कर सके है ठीक है तो यह की दूसरी पोजिशन है जिसमें ब्लैक की पहली चाल है और यहां पे ब्लैक के पास रानी है बिशप है और चार पॉन है एंड गेम की पोजिशन है और यहां पे अगर आप देखोगे तो वाइट का जो यह पॉन है वो सिंप्ली दो स्टेप अवे है यहां पे इसक्वाइर पे पहुंचने से तो सिंप्ली हम क्या गर सकते हैं कि हम अपास जो यह बिशेप बहुत ही अच्छा प्लेस हो रहा है इस वाले टैगनोल और इस वाले जो स्क्वाइर है आपका उसको कवर कर रहा है राजा अभी तक इसमें इस कॉर्णर में फसा हुआ है हमार राजा भी सेफ है उस मुकावल यहां पर अटैक की तरह सो सकते हैं कि कुईन जो है F8 पर ले जाके जो यहाला स्क्वाइर है F1 का जहां पर चेक मेट का जो थ्रेट है वो हम दे सकते हैं तो यहां पर कुईन F8 पर हम मेट इन 1 का थ्रेट देंगे जो की डिफेंड हो सकता है केवल इस कुईन से कुईन जो ह a6 पे आके ठीक है तो अब उसके बाद क्या गरेंगे हम यहाँ पे आजाएगे queen यहाँ पे आजाएगी उसके बाद हम कुछ ऐसी threat देखेंगे जिसे हमको फाइदा हो अब वो कैसे होगा जब हम queen को ऐसे square पे ले जाएंगे जहाँ पे हम दो attack कर सके अब दो attack क्या होंगे यहाँ पे सबसे पहले तो queen को हम यहाँ पे ले जा सकते है queen b4 दो attack कहने का मतलब है कि पहला तो हम checkmate का जो है threat दे रहे ठीक है इस वाले जो position पे जाके दूसरा हम इस bishop को capture करने का threat दे रहे ठीक है अगर यह queen किसी तरह से यहाँ पे से हट जाए इस वाले square से जो कि इसको defend कर रही है और अपने जो राजा को secure करने में चली जाए तो simply हम इस bishop को capture कर सकते हैं तो इस वज़े से हमको queen यहाँ पे लेके जानी है queen उसके बाद a6 पे लाईगी जो कि logic है लाई इस square को backmate के लिए और दूसरा जो bishop है उस पे तो उस case में queen जब आपकी f1 पे चले जाए कि वाइट वाली तो हम simply इस bishop को capture कर सकते हैं इस तरही के से और future में इस pawn को भी capture कर सकते हैं